हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की इस वीडियो में इस amplifier के कनेक्शन करने वाले हैं जो कि है हमारा तीस पचपन, ठीक है ना। तो ये हमारा एक bluetooth पैनल लगा हुआ है, ये ऑन ऑफ स्विच, ये सिलेक्टर पॉइंट, ये माइक, ठीक है ना। और ये एक साइड ये है हमारी और एक साइड है, क्योंकि ये स्टूडियो amplifier है, ठीक है ना। और पीछे दोस्तों इसमें आठ ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और ये दोस्तों हमारे स्पीकर कनेक्टर, ये ऑक्स का है, ठीक है ना। तो दोस्तों आज इसके कंप्लीट कनेक्शन आपको बताएंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, ठीक है ना। तो तो दोस्तों इसे हमने खोल लिया है। खोलने के बाद में दोस्तों ये कुछ इस तरह से दिखता है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस बोर्ड में दोस्तों काफ़ी दोस्तों का कन्फ्यूज़न रहता है कि इस बोर्ड में हम पाँच वोल्ट कहाँ से लें, आप अपना bluetooth पैनल कैसे चलाते हैं। तो दोस्तों आज कंप्लीट आपको बताएंगे कहाँ से आपको पाँच वोल्ट इस बोर्ड में लेना है। ये दोस्तों आप देख सकते हैं अंदर की तरफ हमारा bluetooth एक पैनल लगा हुआ है, ठीक है ना। ये दोस्तों हमारा सिलेक्टर पॉइंट है, ये आप देख रहे हैं। ये हमारा बारह जीरो बारह या अट्ठारह जीरो अट्ठारह आपका आप ट्रांसफार्मर में लगा सकते हैं। दोस्तों बारह जीरो बारह का भी अच्छे से वर्क करता है, ये मेरे में अट्ठारह जीरो अट्ठारह का है। ये दो कैपेसिटर, ये डायोड लगे हुए हैं, ठीक है ना। ये दोस्तों दिखाता हूँ आपको पास से कुछ। और दोस्तों आपको देख सकते हो इसमें स्टूडियो लिखा हुआ है, तो ये हमारा स्टूडियो amplifier है, ठीक है ना। तो दोस्तों इसके कंप्लीट कनेक्शन बताएंगे। और ये हमारे अठहत्तर जीरो पाँच लगी हुई है। दोस्तों इसे हम चलाने, bluetooth पैनल को चलाने के लिए हम कैसे कनेक्शन करेंगे वो भी बताएंगे। तो दोस्तों इसे मैंने खोल लिया है। ये दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें हमारे ये जो हमारे ट्रांजिस्टर हैं इसके कनेक्शन हुए हुए हैं, ये भी बताएंगे आपको कंप्लीट। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना, तभी आपको समझ में आएगा कि हमने इसके इस बोर्ड के कनेक्शन किस किस तरह से किए हैं और आप भी किस तरह से कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इन दो बोल्ट लगे हुए हैं हमारे, इन्हें खोलते हैं। खोलने के बाद में आपको नीचे से दिखाते हैं कि कौन सा कनेक्शन हमने कहाँ पे किया हुआ है और अपने bluetooth पैनल के लिए हम पाँच वोल्ट इस बोर्ड में कैसे निकालेंगे। क्योंकि दोस्तों ये जो बोर्ड है इसमें पाँच वोल्ट का ऑप्शन हमें नहीं मिलता है, तो हमें पाँच वोल्ट इस बोर्ड में बनाना पड़ता है कि तो वो किस तरह से बनाएंगे वो भी बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहले दोस्तों हमने इसके दोनों पेज खोल लिए हैं। खोलने के बाद में इसे हम पलट पलटते हैं। ये दोस्तों आप देख सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमारे, ये दोस्तों आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से हमारा दिखता है नीचे की साइड से। तो ए टू जेड कनेक्शन बताने वाले हैं आपको, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, ठीक है ना। ये आप देख सकते हैं। तो दोस्तों कौन सा कनेक्शन कहाँ पे किया हुआ है, दोस्तों ज़्यादातर इस बोर्ड में हमारा लिखा हुआ भी होता है कौन सा कनेक्शन आपको करना है, बट फिर भी हम आपको बता दें। तो सबसे पहले दोस्तों ये हमारी पावर सप्लाई है जो कि हमारी यहाँ लगी हुई है अट्ठारह जीरो अट्ठारह, ठीक है ना। ये हमारा ग्राउंड लगा हुआ है ब्लैक कलर का, ठीक है ना। उसके बाद में ये जो हमारे दो वायर हैं ये वाले, ये दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारे स्पीकर के हैं। तो दोस्तों स्पीकर के कनेक्शन आपको कहाँ करने हैं ये दोस्तों अभी बताएंगे आपको। दोस्तों दोनों का ग्राउंड पॉइंट हमें एक जगह लगा देना है जो कि हमारा ऊपर की तरफ लगा हुआ है, ठीक है ना। उसके बाद में ये जो हमारी वायर आई हुई है। तो दोस्तों ये जो हमारी ग्रीन रेजिस्टेंस होती है, ये जो दोस्तों ग्रीन वाली पाँच वोल्ट के रेजिस्टेंस, तो दोस्तों जहाँ पर दोनों पॉइंट आकर के आपस में मिलते हैं दोनों साइड के, ये दोस्तों देख सकते हैं दोनों साइड के जहाँ पर पॉइंट मिल जाएंगे वहीं पर हमें अपने स्पीकर का पॉजिटिव वायर लगाना है, ठीक है ना। दोस्तों देख सकते हो जैसे कि ये हमारी रेजिस्टेंस दोनों पाँच वोल्ट की जो रेजिस्टेंस लगी हुई है वाइट वाली, ये हमारी जहाँ पर दोनों सिरों आकर मिलते हैं, यहाँ पर आकर दोनों मिलते हैं, तो ये हमारा पॉइंट यहाँ पर गया, यहाँ तक गया और यहाँ से हमने स्पीकर का वायर लगा दिया। इसी तरह दोस्तों इस साइड में भी हमने किया हुआ है, जहाँ पे हमारी ये वाइट वाली जो रेजिस्टेंस अंदर की तरफ लगी हुई है, जहाँ पे दोनों पॉइंट आपस में मिल जाएंगे आकर के वहीं लगाएंगे। ये हैं दोस्तों हमारे वॉल्यूम के कनेक्शन, एक साइड का ये है और एक साइड का यही हमारा ग्राउंड पॉइंट है, ये ग्राउंड पॉइंट है, ये इस साइड का और ये इस साइड का, जहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम भी लिखा हुआ वी ओ एल करके, ठीक है ना। उसके बाद में ये दोस्तों हमारे हैं पाँच वोल्ट के, जो कि हमने पाँच वोल्ट बनाई हुई है, इसमें देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक डायोड लगा हुआ है जिसका नंबर है फोर डबल जीरो सेवन। तो ये डायोड आपको लगाना है। लगाने के बाद में आप देख सकते हो, ये आप देख सकते हो किस जगह हमने लगाया हुआ है। तो यहाँ पे आपको एक डायोड लगाना है। डायोड लगाने के बाद में ये दोस्तों आप देख सकते हैं हमने यहाँ से लेकर के एक डायोड लगाया, ये हमारा यहाँ पॉजिटिव मिल गया और ये ग्रीन वाला हमने ग्राउंड दे दिया, ठीक है ना। तो इससे दोस्तों हमें यहाँ बारह वोल्ट मिलती है। बारह वोल्ट से हमने ये नीचे एक अठहत्तर जीरो पाँच लगा के रखी हुई है और इससे हमने एक ब्लूटूथ पैनल के लिए हमने पाँच वोल्ट निकाली हुई है, जो कि ये पाँच वोल्ट के हमारे कनेक्शन आए हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो गौर से फोर डबल जीरो सेवन का डायोड लगा हुआ है। तो ये डायोड लगा करके आप अपना ब्लूटूथ पैनल आराम से चला सकते हैं, जबकि हमारी वोल्टेज बारह वोल्ट मिल जाती है। उसके बाद में आप इससे अठहत्तर जीरो पाँच रेगुलेटर लगा के आराम से चला सकते हैं। और दोस्तों इसमें एक काम और करना है, वो भी आपको बताएंगे, नहीं तो ये आपका ब्लूटूथ पैनल काम नहीं करेंगे, वो भी बताएंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों एक काम और करना है आपको इस बोर्ड में, वो भी बताएंगे। तो ये हमारे जो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, ये हमारे ट्रांजिस्टर के पॉइंट हैं, base collector emitter, base collector emitter, base collector emitter, इस तरह से दोस्तों हमारे। और दोस्तों इसमें आठ ट्रांजिस्टर जो है हमने मतलब दो एक उस पर और दो एक पे इस तरह से हमने कनेक्ट किए हुए हैं, ठीक है ना। उसके बाद में ये आप देख सकते हैं यह दोनों डायोड के बीच में एक हमारा वन के का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये वन के का रेजिस्टेंस। तो, तो ये पॉइंट आपको ज़रूर मिलाना है, नहीं तो हमारा जो बेस ट्रेबल का जो सर्किट होता है वो काम नहीं करेगा। तो ये रेजिस्टेंस कहाँ लगाया हुआ है ये आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे लेकर के हमने यहाँ तक इसे मिला दिया है। तो इसे अगर आप नहीं मिलाएंगे तो हमारा जो बेस टेबल का सर्किट है वो काम नहीं करेगा। तो हमने यहाँ पे एक वन के की रेजिस्टेंस लेकर के लगाई है। उसके बाद में एक ही फोर डबल जीरो सेवन का डायोड लगा करके हमने अपने ब्लूटूथ पैनल के लिए अठहत्तर जीरो पाँच लगा कर पाँच वोल्ट बनाई है। तो इस तरह से आप दोस्तों इस बोर्ड में आराम से अपना ब्लूटूथ पैनल चला सकते हैं, ठीक है ना। ये नीचे अठहत्तर जीरो पाँच लगी हुई है।
आप देख सकते हैं ये हमारा ट्रांसफार्मर है, हमारा है अट्ठारह जीरो अट्ठारह, ठीक है ना। ये दोस्तों हमारे सिलेक्टर पॉइंट है, जिससे आप ऑक्स से भी इसे चला सकते हैं, ब्लूटूथ पैनल से भी चला सकते हैं, ठीक है। ये दोस्तों सामने लगा हुआ है स्टूडियो है, एक साइड ऊपर की तरफ, एक साइड नीचे की तरफ, और सामने से कुछ इस तरह से दिखता है, ठीक है ना। दोस्तों एक बार फिर से आप देख लीजिए कि कनेक्शन हमने किस किस तरह से समझ लीजिए, ताकि आपको दिक्कत ना हो। और कोई दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ये रेजिस्टेंस है हमारी दोनों, ये जो हमारे बड़े डायोड लगे हुए हैं इन्हीं के बीच में थोड़ी सी जगह होती है, यहाँ पे आपको रेजिस्टेंस लगाने हैं। और इसमें जो कैपेसिटर लगे हुए हैं बाईस सौ यू पैंतीस वोल्ट के लगे हुए हैं, ठीक है ना। आइए दोस्तों आप देख सकते हैं पाँच वाट की रेजिस्टेंस लगी हुई है, जहाँ पर ये दोनों पॉइंट आपस में मिलते हैं। यहाँ पे आपको दोस्तों स्पीकर के वायर लगाने हैं। किसी भी एम्पलीफायर में दोस्तों जो टू एस सी बाउंस होते हैं वो उस पर भी यहीं पे लगाते हैं। तो दोस्तों एक साइड ये है हमारी वॉल्यूम की और एक साइड ये है। तो जहाँ पर ये एक साइड का ये और ये जहाँ पर आकर मिलते हैं वहीं पर आपको वॉल्यूम के अपने कनेक्शन करने हैं और ग्राउंड आप कहीं से भी दे सकते हैं। यहीं बेस टेबल लिखा हुआ है, एक साइड का ये है, एक साइड का ये है। तो इस तरह से आप देख करके दोस्तों आराम से कनेक्शन इसके कर सकते हैं। और कोई दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। ये आप देख सकते हैं इस तरह से हमने किए हुए हैं, ये हमारे आए हुए हैं base collector emitter, base collector emitter और बेस कलेक्टर एमीटर। तो इस तरह से दोस्तों चार एक साइड में, चार एक साइड में हमने जो ट्रांजिस्टर अपने कनेक्ट किए हुए हैं। अरे दोस्तों ये रेजिस्टेंस आपको ज़रूर लगा ली है, नहीं तो हमारा ये बेस टेबल का जो सर्किट है काम नहीं करेगा। यहाँ पे थोड़ी सी जगह रहती है और ये फोर डबल जीरो सेवन का आपको डायोड लगाना है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट से करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।